श्लोक नंबर सिक्स का अर्थ, महीरुहा यानी वृक्ष या पेड़। पेड़ इन सब चीज़ों से, किन सब चीज़ों से? फूल, पत्ते, फल, छाया, मूल यानी जड़, वल्क यानी छाल, दारू भी यानी लकड़ी, इन सभी से ही धन्य यानी धन्य कहलाते हैं। क्योंकि क्योंकि येषा विमुख यान्ति नार्थिना, क्योंकि नार्थिना यानी इनके पास जो भी याचक गुण जो कुछ भी लेने आते हैं, वे कभी भी विमुख यानी बिना खाली हाथ नहीं लौटते हैं। तो पेड़ इन सब चीज़ों से फूल, पत्ते, फल, छाया, जड़, छाल, लकड़ी से ही धन्य कहलाते हैं, क्योंकि इनके यहाँ से याचक गण कभी भी खाली हाथ नहीं लौटते हैं। श्लोक नंबर सात। चिंतनीया ही विपदाम आदावेव प्रतिक्रिया न कूपखननम युक्त प्रदीप्ते विहीनाम गृह। ही चिंतनीया ही विपदाम, संकट के आने से पहले ही उसके बचाव की क्या सोच लेनी चाहिए? प्रतिक्रिया यानी उसकी क्रिया को सोच लेना चाहिए। संकट के आने से पहले ही उसके बचाव को सोचना चाहिए, क्योंकि विहीना गृह घर के घर के आग लगने पर या घर में आग लगने पर कूप खननम यानी कुआँ खोदना उचित नहीं होता है। संकट के आने से पहले ही उसका बचाव सोच लेना चाहिए, क्योंकि घर में आग लगने पर कुआँ खोदना उचित नहीं है, इसलिए पहले से ही हमें उसका उपाय सोच लेना चाहिए। पाठ के अनुवाद के बाद अब हम शब्दार्थ की ओर चलते हैं। ये सभी शब्दार्थ कॉपी में करने हैं और याद करने हैं। अब हम अभ्यास प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर दो, श्लोकाशेषु रिक्त स्थानी पूर्वत पूर्यत। ये प्रश्न सभी बहनों को स्वयं ही करना है, क्योंकि अभी हमने श्लोक पढ़े हैं और उन्हीं श्लोकों में इनका आंसर छिपा हुआ है, तो ये सभी बहनों को स्वयं ही करना है। प्रश्न नंबर तीन, प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखत, एक पदेन लिखत। प्रश्न नंबर क, व्यसनीनां किम नश्यति? व्यसनीनां किम नश्यति? बुरे व्यक्तियों का क्या नष्ट होता है? बुरे व्यक्तियों का विद्या का फल नष्ट होता है, तो क का आंसर है विद्या फलम। ख, कस्य नशा नश्यति? किसकी प्रसिद्धि नष्ट होती है? तो किसकी प्रसिद्धि नष्ट होती है? लुब्धस्य, कस्य की जगह आएगा लुब्धस्य। ग, मधुमक्षिका किम जनयति? मधुमक्खी क्या उत्पन्न करती है? तो मधुरता उत्पन्न करती है, मीठा शहद उत्पन्न करती है, तो किम की जगह आएगा माधुर्यम।
घ, मधुर सुक्त रसम के सृजनंती। मधुर सूक्ति युक्त वचनों का निर्माण कौन करते हैं? सज्जन लोग तो के की जगह आएगा संतः। अर्थिन केभ्य विमुखा न यान्ति। याचक गण किससे, किसके पास से खाली हाथ नहीं लौटते हैं? तो केभ्य की जगह आएगा महीरुहेभ्य। महीरुभ्य यानी वृक्ष के पास से। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, अधोलिखित तद्भव शब्दानां कृते पाठात् चित्वा संस्कृत पदानि लिखत। तद्भव शब्द लिखने हैं जो इस पाठ में आए हैं। कंजूस का तद्भव शब्द आया है कृपण। वैसे कड़वा का क्या होएगा? कटुकम। पूंछ का पुच्छः। लोभी का लुब्धः। मधुमक्खिका का मधुमक्षिका। तीन का का होएगा क्या तद्भव शब्द? तृणम। क्वेश्चन नंबर पाँच, अधोलिखित वाक्येषु कृतपद क्रियापद च चित्वा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में कर्ता और क्रिया चुनकर लिखना है। जैसे संता मधुर सूक्त रसम सृजयन्ति, तो सज्जन लोग मधुर सूक्ति युक्त रस का निर्माण करते हैं, तो कर्ता तो है संत और क्रिया है सृजंती। वैसे ही क में आएगा निर्गुणम प्राप्य भवन्ति दोषा, तो इसमें क में कर्ता पद है दोषा और क्रिया पद है भवंती। ग गुणगेशु गुणा भवंती, तो ख में है गुणा तो कर्ता है और क्रिया है भवंती। ग मधुमक्षिका माधुर्यम जनयेत, मधुमक्खी मधुरता को उत्पन्न करती है, तो कर्ता है मधुमक्षिका और क्रिया है जनयेत। घ पिशुनस्य मैत्री यश नाशयति, तो कर्ता है इसमें मैत्री और क्रिया है नाशयति। ड़ नद्य समुद्रम आसाद्य अपेय भवन्ति, इसमें नद्य तो है कर्ता और क्रिया है भवन्ति। क्वेश्चन नंबर सिक्स, रेखांकित पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। प्रश्न निर्माण करना है। क गुणा गुणगेशु गुणाः भवन्ति, तो गुणा क्या है यहाँ पर? बहुवचन शब्द है, प्रथमा का बहुवचन, तो प्रथमा का बहुवचन क्या होगा? क के काह, तो यहाँ पे आ जाएगा क के, तो यहाँ आएगा गुणा में आएगा के। दूसरा नद्य, नद्य क्या है यहाँ पर? स्त्रीलिंग शब्द है और बहुवचन है, तो क्या आएगा? काह। ग, ग में लुब्धस्य है, लुब्धस्य की जगह क्या आएगा? कस्य। घ, घ में है मधुमक्षिका, मधुमक्षिका में आएगा का।
और लास्ट में तस्य मूर्धिन तिष्ठति वायस तो मूर्धिन की जगह आएगा कुत्र या कस्मीन। अब प्रश्न नंबर सात, उदाहरण अनुसार पदानी पृथक कुरुत, इसमें पृथक करना है। माधुर्यम मेव तो इसमें आएगा माधुर्यम धन एव, अल्पमेव, अल्पम धन एव, सर्वमेव, सर्वम धन एव, देवमेव, देवम धन एव, महात्मनाम मुक्ति, महात्मनाम उक्ति, विपदा मादेवेव, विपदाम आदावेव। हमारा पाठ समाप्त हो चुका है।